Good evening students, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel maths for you academy में। आज हम आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक लेके आए हैं। सभी बच्चों का सवाल होता है कि सर कि टेंथ class के बाद में हमें क्या करना चाहिए, या ट्वेल्थ के बाद में क्या करना चाहिए, या Graduation के बाद में क्या करना चाहिए। तो आज हम ये चीज़ आपको यहाँ पर बताने वाले हैं कि क्या कोर्सेज आप यानी कि टेंथ class के बाद में कर सकते हो, ट्वेल्थ class के बाद में कर सकते हो, या Graduation के बाद में कर सकते हो, या फिर आगे और क्या यानी कि अपने कैरियर के लिए आप क्या क्या कर सकते हो, यानी कि कौन सी उसमें यानी कि आप पढ़ाई कर सकते हो। तो आज हम ये आपको बताने वाले हैं। वैसे गवर्नमेंट ने जो ये है अभी भी टेंथ class, जो अभी जिन बच्चों ने टेंथ class के पेपर दिए हैं तो उनके लिए यानी कि स्टैंडर्ड और बेसिक मैथ यहाँ पर कर दिया है। तो उसमें अब ये साफ हो चुका है कि यानी कि जो बेसिक वाले हैं वो यानी कि आर्ट साइड में ही जा सकते हैं, और लेकिन जो स्टैंडर्ड वाले हैं वो आर्ट्स में भी जा सकते हैं यानी कि और कॉमर्स और साइंस में भी जा सकते हैं। वो तो डिपेंड डिपेंड करता है कि आपने यानी कि टेंथ class में स्टैंडर्ड लिए है, बेसिक लिए है, तो डिपेंड करता है यहाँ पर। तो आज हम आपको यहाँ पर ये बताने वाले हैं। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक भी करें। तो आइए हम शुरू करते हैं यहाँ पर what is the next, what is the next यानी कि what is the next यानी कि आफ्टर टेंथ class, यानी कि टेंथ class के बाद में आप क्या क्या कोर्सेज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, intermediate intermediate two years, polytechnic three years, I T दो यहाँ दो साल, और पैरामेडिकल तीन साल, और शॉर्ट टर्म कोर्सेज यानी कि छः मंथ, यानी कि छः मंथ या वन ईयर का होता है। अगर इंटरमीडिएट में आप देखते हैं तो यहाँ पे साइंस साइड होती है, ये साइंस है, फिर कॉमर्स है, फिर आर्ट्स है। तो मैंने अभी आपको बता दिया कि जिन बच्चों ने यानी कि स्टैंडर्ड लिया हुआ है वो साइंस और कॉमर्स में दोनों में जा सकते हैं, लेकिन जिन्होंने बेसिक मैथ लिया हुआ तो सिर्फ सिर्फ आर्ट्स में जा सकते हैं। फिर इधर है पॉलिटेक्निक। पॉलिटेक्निक में यानी कि पॉलिटेक्निक कौन कौन से ट्रेड आती हैं, यानी कि तो वो हम कौन सी ट्रेड में क्या कोर्स करना चाहता है, मैकेनिकल में, कंप्यूटर साइंस में, सिविल में, ट्रिपल ई में, I T में, automobile, electronic and communication, biotechnology, electronic, chemical. तो इस तरीके से आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं कि इतने सारे यानी कि यहाँ पर ट्रेड हैं जिनमें आप यानी कि अपना यानी कि कैरियर बना सकते हैं। इधर दूसरी साइड में आप I T, triple I T ये भी आप कर सकते हैं, या फिर I T I. I T I में यहाँ पर आप देख सकते हैं, I T I में फीटर है, कंप्यूटर है, सिविल सिविल में यानी कि ड्राफ्टमैन कर सकते हैं, मैकेनिकल के अंदर radio and T V, motor vehicle, diesel, और यहाँ मरीन। और electricians and electronic plumber, surveyor, electrical, mechanical tools, welder, fireman, cookery, paint technology, इनकी जगह बहुत निकलती हैं। I T में बहुत ज़्यादा मात्रा में यानी कि जगह निकलती हैं, तो आप वहां पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने I T I से ये कोर्स किए हुए हैं तो इसके बेस पे बहुत ज़्यादा पोस्ट निकलती रहती हैं, तो वहाँ पे भी आप कर सकते हैं। तो इसके बाद में यहाँ पर पैरामेडिकल, पैरामेडिकल में भी आप जा सकते हैं, लेकिन पैरामेडिकल यानी कि जो यानी कि जिन बच्चों ने स्टैंडर्ड लिया हुआ है उसके बाद में ही वही जा सकते हैं, बेसिक वाले यहाँ पर नहीं जा सकते। तो पैरामेडिकल में D L M T, D H F M, D O A, dot, health inspector, sanitary inspector, तो ये यानी कि कोर्सेज वहाँ से कर सकते हैं। और शॉर्ट टर्म कोर्सेज में यानी कि D T P, P G D C A, Tally, internet, graphics, animation, web designing, cyber security, तो ये कोर्सेज आप कर सकते हैं। इसके बाद में यानी कि इनमें अपना करियर आप बना सकते हैं। तो आगे यहाँ पे एग्जामिनेशन की बात कर रहे हैं, ए पी आर जैसी एक एग्ज़ाम होता है जो यानी कि ये वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे जाकर उसका आप चेक कर सकते हैं कि वो कब निकलता है और कब वो उसकी फॉर्म भरी जाती है। और अगर आप उस एग्जामिनेशन को क्लियर कर लेते हो उसके बेस पे यानी कि कुछ कोर्सेज होते हैं तो वो कोर्स वहाँ से आप कर सकते हैं और उसके बेस पे यानी कि आपको जॉब मिल जाती है। इधर पॉलिटेक्निक एंट्रेंस यानी कि पॉलिटेक्निक में एंट्रेंस के लिए यानी कि दाखिला लेने के लिए एक जो इस साइट पे जाके आप देख सकते हैं कि कब उनके लिए कब जगह निकलती है और आप उसमें एंट्रेंस टेस्ट यानी कि उसमें दाखिला लेने के लिए एंट्रेंस टेस्ट दिया जाता है, तो उसके बेस पे यानी कि आप यानी कि दाखिला ले सकते हैं। इधर गवर्नमेंट जॉब्स में V R A, military, A W, female driving posts में यानी कि ड्राइविंग के लिए भी आप यानी कि वो कोर्सेज कर सकते हैं। इसके बाद में हम आते हैं what is the next after intermediate, यानी कि अगर आपने बारहवीं की इंटरमीडिएट यानी कि ट्वेल्थ की है तो ट्वेल्थ के बाद में आप क्या क्या कोर्सेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंजीनियरिंग फोर इयर्स यानी कि बी या बी टेक जिसे कहा जाता है। इधर मेडिकल में आप देख सकते हैं, थर्ड में डिग्री, फिर है टेक्निक और फिर है अदर, सॉरी टेक्निक नहीं टीचिंग, टीचिंग और फिर अदर यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इंजीनियरिंग फोर साल की यानी कि चार साल की हुए, B A B tech, eligibly M P C entrance test, इधर एंट्रेंस टेस्ट, ये एंट्रेंस टेस्ट होते हैं यानी कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एंट्रेंस टेस्ट इसकी बात की जा रही है, यहाँ ये एंट्रेंस टेस्ट होते हैं, इनको आप देने के बाद में यानी कि अगर आपने क्लियर कर लिया तो इनमें आप एडमिशन ले सकते हो। जो यहाँ पर ये नीचे की तरफ आपको दिखाई दिए हैं C C S C, I T, E C, triple E, civil engineering, mechanical engineering, chemical engineering, ये सारे के सारे इंजीनियरिंग कोर्सेज हैं।
इनमें आप यानी कि दाखिला ले सकते हो और उसके बाद में अपना कैरियर उसी में आप बना सकते हो। तो इधर दूसरी तरफ यानी कि मेडिकल में अगर आप जाते हैं तो मेडिकल में आप देखते हैं यहाँ पर, तो <clears throat> medical में मेडिकल के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं medical eligible B I P C ये कोर्स है, तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। या मेडिसिन फाइव इयर्स का कोर्स है तो वो वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। एंट्रेंस टेस्ट, इसके लिए एंट्रेंस टेस्ट आपके पास में ये एंट्रेंस टेस्ट हैं E A M C E T N double E T, ये इसके कोर्स हैं। और इसके कोर्स ये सॉरी टेस्ट एंट्रेंस टेस्ट है। एंट्रेंस टेस्ट को क्लियर करने के बाद में आप इनमें M B B S, allopathic, B U M S यानी कि इनमें आप एडमिशन ले सकते हैं और इनमें आप अपना कैरियर बना सकते हैं। आगे यहाँ allied health science, B pharma B pharma, B S C nursing, तो यहाँ पर ये सारे नर्सिंग के कोर्सेज हैं। तो यहाँ पर यानी कि ये हेल्थ से रिलेटेड जितने भी हैं ये कोर्सेज आपको यहाँ पर दिए हुए हैं, आप इनको देख सकते हैं। इनमें जिसमें चाहें आप उसमें जाके फिर यानी कि आप यानी कि अपना कैरियर बना सकते हैं। और ये होते हैं साइंस वालों के लिए, साइंस साइड वालों के लिए, यानी कि कॉमर्स वाले और आर्ट्स वालों के लिए ये बिल्कुल भी नहीं होते। कोई बच्चा सोचे कि सर मैं तो कॉमर्स वाला हूँ, मैं मेरे लिए ये होगा नहीं होगा, तो ये बिल्कुल भी उनके लिए नहीं है, सिर्फ यानी कि कॉमर्स वालों के लिए नहीं है, यानी कि ये साइंस वालों के लिए ही है ओनली। तो यहाँ पर आप तीन साल की आप डिग्री कर सकते हैं। डिग्री में आप यहाँ देख सकते हैं तीन साल की डिग्री, यहाँ पर ये डिग्री चार साल की प्रोफेशनल कोर्सेज। इसके बाद में आप यहाँ टीचिंग में अगर जाएं तो टीचिंग यानी कि अगर आपने ट्वेल्थ की class की है तो उसके साथ में आप यानी कि डीएड कर सकते हैं, दो साल की होती है, दो साल की डीएड होती है और यहाँ एंट्रेंस टेस्ट होता है इसका, और उसमें टेस्ट एंट्रेंस टेस्ट को क्लियर करने के बाद में आप डीएड में यानी कि टीचिंग यानी कि प्राइमरी टीचर के लिए आप यानी कि एलिजिबल हो जाते हैं। यहाँ U P D, U D P P Ed, U C C या बी एड, तो उनमें एडमिशन आप D Ed sorry twelfth के बाद में डी एड और U P P Ed, U D P Ed यानी कि टू इयर्स का कोर्स है एंट्रेंस टेस्ट और पी ई टी टीचर के लिए होता है। और ई सी सी ई डी यानी कि अर्ली चाइल्ड केयर एजुकेशन, इसमें भी आप यानी कि एडमिशन ले सकते हैं और इसमें अपना कैरियर बना सकते हैं। इधर अदर में डिप्लोमा कोर्सेज यानी कि, और यहाँ एन डी ए का कोर्स होता है, यानी कि जो इलेवेंथ class में होते हैं बच्चे वो एन डी ए का एक एग्ज़ाम भरते हैं, अप्लाई करते हैं और उसके बाद में यानी कि वो बच्चे अप्लाई करने के बाद में यानी कि इलेवेंथ class में यानी कि एक फॉर्म अप्लाई करना होता है एन डी ए का, उसमें यानी कि आर्मी, नेवी, एयरफोर्स के लिए यानी कि वो <clears throat> उसके थ्रू यानी कि हम उस एन डी ए का एंट्रेंस टेस्ट होता है तो उसको क्लियर करने के बाद में यानी कि आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में हमारे लिए जॉब मिल सकती है। और यहाँ इधर आप अदर साइड में देखें तो foreign language, fire safety, journalism, home science, tourism, hotel management, rural development, design, fashion design के अंदर फैशन, इंटीरियर, ज्वेलरी, तो ये सारी चीज़ें यानी कि ये कोर्सेज हैं, तो इनमें आप जा सकते हैं। फिल्म मेकिंग में direct direction, screen writing, cinematography, sound design, editing, action, तो इनमें आप यानी कि अपना कोर्स कोर्स कोई भी चुन के उसमें आप जा सकते हैं। मैनेजमेंट में finance management, event management, hotel management, तो ये कोर्सेज भी आप यानी कि टेंथ ट्वेल्थ के बाद में आप कर सकते हैं। या फिर ट्वेल्थ के बाद में आप तीन साल की डिग्री कर सकते हैं, जैसे <clears throat> B A, B S C, B com, other डिग्रियाँ या एल एल बी, तो इसके साथ में यानी कि ये कोर्सेज आप कर सकते हैं ट्वेल्थ के बाद में, ट्वेल्थ class के बाद में। बी ए, तो यहाँ पे बी ए के कई टाइप्स यहाँ पर दिए हुए हैं, किस किस में आप बी ए कर सकते हैं। फिर बी एस सी है, बी एस सी में आप कौन कौन सी, बी एस सी में कई तरह की बी एस सी होती है, तो उनमें से कौन सी बी एस सी आप कर सकते हैं। बी कॉम में भी है, बी कॉम रेगुलर है, बी कॉम कंप्यूटर है, बी कॉम बैंक मैनेजर है और बी कॉम टैक्स प्रोसेस है। यहाँ पर ये कोर्सेज हैं। और इधर अदर डिग्री में एल एल बी में B B A, B C A, B B M, B A F और B F M, B M S, तो ये सारे के सारे कोर्सेज आप यानी कि ट्वेल्थ class के बाद में कर सकते हैं। इधर डुअल डिग्री, डुअल डिग्री का मीन्स क्या है, यानी कि दो डिग्री एक साथ, डुअल डिग्री यानी कि दो डिग्री एक साथ आप यानी कि प्राप्त कर सकते हैं, यानी कि चार साल के अंदर। वो कौन कौन सी हैं, बी ए प्लस में B Ed, B S C plus में B Ed, B A plus में L L B, B com plus में L L B, B B A, B B M plus में एल एल बी और B B B A plus में एल एल बी, यानी कि ये कोर्सेज आप दोनों एक साथ कर सकते हो। और चार साल यहाँ आपके इधर आप देखें तो तीन साल और प्लस में यहाँ आपका एक साल और लग के यानी कि दो डिग्री आपके हाथ में आ रही है। तो अगर आपको दो कोर्सेज एक साथ करने हैं तो डुअल डिग्री करिए तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, तो आपके लिए यानी कि दोनों डिग्री एक साथ मिल जाएंगी। यहाँ सिंगल सिंगल है आपके लिए। इधर प्रोफेशनल कोर्सेज में आई सी डब्ल्यू ए यानी कि जो कॉमर्स वाले बच्चे होते हैं वो professional courses I C W A, C S, C A, तो इन कोर्सेज को वो बच्चे कर सकते हैं जो यानी कि कॉमर्स वाले बच्चे हैं, इनको आ, आप कर सकते हो। और इनके बेस पे यानी कि अकाउंटेंट, यानी किसी कंपनी के <coughs> <coughs> किसी कंपनी के, यानी कि सी ए सी ए लिखा हुआ है, C A, C S, I C W A, तो ये अकाउंटेंट होते हैं, तो उनके कोर्सेज आप कर सकते हैं। और अकाउंटेंट में यानी कि जो सी ए होता है वो कितने पैसे उसकी सैलरी होती है, यानी कि आपको सारी चीज़ें मेरे से ज़्यादा पता है, तो आप इसमें वो कोर्सेज कर सकते हो। तो इसके बाद में आप यहाँ पर <clears throat> C M A, C P T, A T C, I P C C, ये नौ मंथ का होता है। I T T यानी कि one one hundred hours articleship work under C A, clear final exam B Com C A, तो ये कोर्सेज आप वहाँ से यानी कि ट्वेल्थ class के इसके बाद में कर सकते हैं। इसके बाद में after this what is the next after graduation, यानी कि ग्रेजुएशन अगर आप कर रहे हैं तो उसके बाद में क्या कर सकते हैं, यानी कि ग्रेजुएशन के बाद में आप क्या क्या कोर्सेज कर सकते हैं। ग्रेजुएशन के बाद में engineering students, medical student, degree student, teaching student, यानी कि जिन्होंने यानी कि टेंथ ट्वेल्थ में क्या क्या किया है उसके अनुसार आप अलग अलग उनके लिए हैं। यानी कि इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स क्या कर सकते हैं, जॉब कर सकते हैं, एम टेक कर सकते हैं, एम बी ए कर सकते हैं, मेडिकल के स्टूडेंट्स जॉब भी कर सकते हैं, प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, एम एस भी कर सकते हैं और एम डी भी कर सकते हैं। डिग्री स्टूडेंट्स क्या कर सकते हैं, वो नीचे अभी यहाँ B A students, B S C students, B Com student, L L B student, B C A students और B B A, B M, B B M students क्या कर सकते हैं, तो इसके बारे में अभी हम नीचे बचाएं बताएंगे। इधर टीचिंग स्टूडेंट्स यानी कि जो ग्रेजुएशन जिन्होंने कर लिया वो बी एड कर सकते हैं, बी पी एड कर सकते हैं। बी पी एड यानी कि जो फिजिकल एजुकेशन टीचर होते हैं तो वो बी पी एड में आता है, तो उसका कर सकते हैं। एम एड यानी कि बी ए बी एड के बाद में एम एड की जाती है, तो बी एड करने के बाद में एम एड कर सकते हैं, फिर उसके बाद में पी एच डी कर सकते हैं। ये सारे कोर्सेज टीचिंग टीचिंग के हैं कि यानी कि जो टीचर के लिए कोर्सेज हैं, यानी कि टीचर बनने के लिए जो कोर्सेज हैं। इधर पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि अदर में पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपने करी हुई है, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि एम एस सी या एम ए जो भी वो अगर की हुई है तो उसमें आप क्या कर सकते हैं। तो बी ए वाले स्टूडेंट्स क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं बी ए वाले स्टूडेंट्स आगे एम ए कर सकते हैं, बी एड कर सकते हैं, एम बी ए कर सकते हैं, एल एल बी कर सकते हैं, पी एच डी कर सकते हैं। इधर बी एस सी वाले स्टूडेंट्स क्या कर सकते हैं, नीचे आप देख सकते हैं arrow, M S C, B Ed, L L B, P H D कर सकते हैं। बी कॉम के स्टूडेंट्स एम कॉम कर सकते हैं, एम बी ए कर सकते हैं, एल एल बी कर सकते हैं और पी एच डी कर सकते हैं। एल एल बी वाले स्टूडेंट्स क्या कर सकते हैं, नीचे आप देखिए डी टी एल भी कर सकते हैं, डी एल एल कर सकते हैं, एल एल एम कर सकते हैं। और यहाँ पर आप <clears throat> बी सी ए के स्टूडेंट्स की अगर आप बात करें तो आगे कोर्सेज वो क्या कर सकते हैं बी सी ए के बाद में, एम सी ए कर सकते हैं, एम बी ए कर सकते हैं, एम एस सी कंप्यूटर कर सकते हैं और यानी कि पी एच डी कर सकते हैं। और बी बी ए और बी बी एम बी बी एम वाले क्या कर सकते हैं, तो एम बी ए कर सकते हैं और पी एच डी कर सकते हैं। और फिर उसके बाद में यानी कि आफ्टर this यानी कि वो जॉब कर सकते हैं, यानी कि किसी भी कंपनी में लग सकते हैं। तो इसके बाद में आप जॉब्स की बात करें तो यहाँ पर <clears throat> post Graduation के लिए यानी कि पोस्ट Graduation कोर्स, और इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, अलग अलग है। एम ए इंग्लिश है, एम ए तेलुगु है पहले तो, यानी कि उसके लिए तेलुगु कंपलसरी है। एम ए इंग्लिश है तो any degree with one subject in English, M A Hindi तो any degree with one subjects in Hindi degree में, any degree with one subjects in Hindi, यानी कि उसके लिए यानी कि वो हमारे पास में वो सब्जेक्ट प्रॉपर होना चाहिए, तो उसमें यानी कि हम एम ए या एम एस सी कर सकते हैं अगर वो ग्रेजुएशन में हमारे पास में वो सब्जेक्ट है। अगर हमारे पास मैथ है तो यानी कि मैथ से ही हम एम एस सी कर सकते हैं, एम ए एम एस सी कर सकते हैं। अगर हमारे पास में हिंदी है तो हिंदी से हम एम ए एम एस सी कर एम ए कर सकते हैं। अगर इंग्लिश है हमारे पास में ग्रेजुएशन के अंदर तो हम इंग्लिश से यानी कि ग्रेजुएशन एम ए कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको बता रखी हैं कि क्या क्या आपके पास में होना चाहिए ग्रेजुएशन के अंदर, वही सब्जेक्ट से आप आगे यानी कि कर सकते हैं। यहाँ जैसे अब मैंने जैसे एम एस सी मैथ्स किया हुआ है तो एम एस सी मैथ्स के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं राइट साइड में यहाँ पर ये देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं M S C maths, B B S C और B A with one subject math, one subject maths. देखो मैंने यहाँ पर बी एस सी नहीं किया हुआ है, मैंने बी ए विद मैथ किया हुआ है। तो बी ए विद मैथ यानी कि वन सब्जेक्ट, तो बी ए विद मैथ क्या हुआ है तो यानी कि मैं भी एम एस सी कहलाऊंगा, ना कि बी एस सी वाला ही एम एस सी कहलाएगा। तो यानी कि ये चीज़ डिपेंड करती है कि आपने कोर्स क्या किया है तो उसको यानी कि एम एस सी कहा जाएगा। ठीक है जी, तो ये आपको समझ में आ गया। इसके बाद में इसी तरीके से यहाँ पे और कोर्सेज भी हैं, आप इनका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा कि ये क्या है और किस तरीके से आप क्या कोर्सेज, किससे क्या कोर्सेज कर सकते हो। तो आगे हम एग्ज़ाम की बात करते हैं, exam sheets after intermediate at a glance. तो यहाँ पर सीरियल नंबर वन में name of the examination, conduct कौन कराता है, एप्लीकेशन इनवाइटेड फॉर, किसके द्वारा एप्लीकेशन इनवाइट की जाती है, नोटिफिकेशन मंथ कब नोटिफिकेशन आता है, मोड ऑफ सिलेक्शन, उसका सिलेक्शन कैसे होता है और कौन सी वेबसाइट पे जाकर यानी कि हमें वो भरना है। तो यहाँ पे name of examination A P E A M C E T M SAT Andhra Pradesh government लेती है और ये यानी कि बोर्ड है वहाँ की आंध्र प्रदेश की। तो ये गवर्नमेंट की जो बोर्ड है वो लेती है और मार्च में नोटिफिकेशन इसका निकलता है और ये स्टेट लेवल पे होता है, यानी कि आंध्र प्रदेश के ही उस पर लेवल पर है और इसकी साइट आपके सामने यहाँ पर दी हुई है। जैसे जेईई मेन, ये जो है मोड ऑफ सिलेक्शन यानी कि थ्रू नेशनल एंट्रेंस एग्जाम, ये एंट्रेंस एग्जाम है नेशनल यानी कि राष्ट्रीय स्तर पर और इसकी वेबसाइट है ये। जेईई एडवांस ये मेन है और ये जेईई एडवांस, एडवांस के लिए भी नेशनल एंट्रेंस होता है और ये यानी कि इस वेबसाइट पर आपको इसकी डिटेल मिल जाएगी। और V I T double E triple E, तो ये भी एक टेस्ट है जो इस वेबसाइट पर जाकर आप इसकी डिटेल जान सकते हैं। ये अगला कॉमेड कॉमेड के, तो ये इस तरीके के यानी कि कोर्सेज हैं, नेम ऑफ एग्जाम एग्जामिनेशन है और उनके यानी कि साइट और वो दे रखे हैं कि कौन कंडक्ट कराता है। यहाँ पर एम्स, एम्स के लिए यानी कि All India Institute of Medical Science के लिए आप apply invited for M B B S और ये फरवरी मार्च में इसके फॉर्म निकलते हैं, थ्रू नेशनल एंट्रेंस एग्जाम इसका होता है और इसके बेस पे यानी कि आप इस साइट पर AIIMS exam exams dot O R G पर जाकर यानी कि इसकी वेबसाइट पर जाकर आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं उसके लिए। तो ये सारी की सारी N E T N triple N double E T, तो ये सी बी एस ई द्वारा लिया जाता है और ये कंडक्ट कौन कराता है, सी बी एस ई कराता है। और M B B S, B D S और ये फरवरी में यानी कि नोटिफिकेशन इसका आता है और थ्रू नेशनल एंट्रेंस एग्जाम यानी कि नेशनल लेवल पर ये एग्जाम होता है। और C B S E NEET dot nic dot in ये नीट का एग्ज़ाम कहलाता है। तो <clears throat> तो यानी कि ये सी बी एस ई की साइट पर आपको यानी कि इस पर अवेलेबल मिलेगा। तो इसी तरीके से ये और भी एग्ज़ाम हैं, आप इनकी डिटेल वहाँ जाकर इनकी वेबसाइट्स पे जाके आराम से आप देख सकते हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पर इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग के लिए जैसे यहाँ पर अगर कभी भी कोई जॉब निकलती है तो इस तरीके से निकलेगी, यानी कि job entrance exam J E E main. तो पर्पज़ फॉर एडमिशन, पर्पज़ क्या है, एडमिशन के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, यहाँ पर एलिजिबिलिटी इस तरीके से लिखी हुई होगी, class ट्वेल्थ पास यानी कि P C M, physics chemistry math, only कौन, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ वाले ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जिसके पास में ट्वेल्थ class में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ हो वही बच्चा इसमें अप्लाई कर सकता है इसके एडमिशन के लिए। तो एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन सोर्स यानी कि यहाँ से जाके आप यानी कि जो वेबसाइट है इस पे जाकर यानी क्लिक करेंगे तो, तो वो वेबसाइट आपके पास खुल जाएगी और वहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। जेईई एडवांस के लिए इस तरीके से purpose admission in U G program in I T, N I S M, तो ये सारी चीज़ें वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये सारी आपको दिखा रखे हैं, यहाँ आप देख सकते हैं J E E advance, BITSAT, VIT university engineering entrance exam. तो ये सारे के सारे वहाँ से national level engineering entrance exam है ये, यानी कि नेशनल लेवल जो राष्ट्रीय स्तर पर जिनके एंट्रेंस एग्ज़ाम होते हैं और उनमें बहुत कम बच्चों का यानी कि नंबर आता है, क्योंकि क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं कुछ बच्चे क्वालिफाई, क्योंकि उसकी जो रैंकिंग जाती है वो बहुत हाई जाती है। तो ये बहुत बड़े लेवल का एग्ज़ाम होता है, तो इसमें थोड़ा सा मेहनत आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी और उसके लिए आप बिल्कुल सेलेक्ट हो सकते हैं अगर आप मेहनत करते हैं तो। तो यहाँ पर आप मेडिकल के लिए national eligibility cum entrance test, NEET admission, M B B S और बी डी एस में एडमिशन के लिए यानी कि आपके पास में पी सी बी होना चाहिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, तो वो आपके पास में होना चाहिए और आप ऑनलाइन यहाँ पर इस वेबसाइट पर जाकर यानी कि अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सारे के सारे यानी कि national level medical entrance exam के पूरी की पूरी साइट्स आपके सामने यहाँ पर दिखाई गई हैं। ये पूरी की पूरी जो साइट्स हैं यानी कि ये एंट्रेंस लेवल एंट्रेंस लेती हैं यानी कि इन कोर्सेज में एडमिशन के लिए एग्ज़ाम नेम क्या है और इनका यानी कि मेडिकल के लिए ही सारे के सारे एंट्रेंस टेस्ट हैं। तो आगे मरीन नेवी डिफेंस के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे के सारे इस तरीके से बहुत सारे वो टेस्ट होते हैं। लॉ के लिए आप क्या कर सकते हैं, common law admission test, law of school admission test है, L S A T India, तो all India law entrance test, ये सभी यानी कि जो लॉ करते हैं यानी कि कानून की प्रक्रिया यानी कि जो वकील बनते हैं तो उनके लिए यानी कि ये कोर्सेज़ हैं और उनसे आप अप्लाई कर सकते हैं। एग्रीकल्चर एंड होटल मैनेजमेंट के लिए आप यहाँ से ये कोर्सेज़ कर सकते हैं, यानी कि होटल मैनेजमेंट आप सीखना चाहते हैं और यानी कि किसी भी होटल का मैनेजमेंट करने के लिए यानी कि आपके पास में होटल मैनेजमेंट डिग्री होनी चाहिए, तभी आपको यानी कि परमिशन मिलेगी होटल मैनेजमेंट की, अदरवाइज़ आप यानी कि इस तरीके से होटल नहीं चला सकते। बड़े लेवल पे जो होटल होते हैं तो उनके लिए हमारे पास डिग्री होनी चाहिए। फैशन डिज़ाइन के लिए, फैशन डिज़ाइन अगर कोई बच्चा सीखना चाहता है तो उसके लिए यानी कि ये कोर्सेज होते हैं, तो उसके अनुसार यानी कि आप वहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं और उसके बेस पे यानी कि इलेवेंथ वाले भी और ट्वेल्थ वाले बच्चे भी इसमें एडमिशन ले सकते हैं और यानी कि अपना डिज़ाइन का कोर्स सीख सकते हैं और डिज़ाइन प्रोफेसर बन सकते हैं। <clears throat> तो यहाँ पर इस तरीके से टैलेंट टेस्ट है, glance, name of exam and N D S C national talent search, tenth class के स्टूडेंट्स इसमें एलिजिबल हैं। Syllabus science, math, social science, mental ability इसमें होनी चाहिए, साइंस, मैथ और सोशल साइंस तीन में और मेंटल एबिलिटी। तो ये N C E R T dot nic dot in पर जाकर हम अप्लाई कर सकते हैं।
तो ये यानी कि टेंथ के बच्चे यहाँ पे इस तरीके से भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पे हज़ारों आपको दिए हुए हैं। तो यहाँ हम देख लेते हैं यहाँ पे कितने हैं, छब्बीस वेबसाइट्स हमारे सामने यहाँ पर दी हुई हैं। तो मैं आपको शुरू से ही दिखा देता हूँ। यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो पहले से आठ तक के आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इन पे जाके यानी कि इन वेबसाइट्स पे जाकर यानी कि आप यानी कि <clears throat> इनकी देख सकते हैं कि किससे कहाँ कहाँ तक की एलिजिबिलिटी होती है और कौन से में हम टेस्ट टैलेंट टेस्ट दे सकते हैं और उस पर उसके बेस पे फिर भी आपको स्कॉलरशिप दी जाती है अगर आप उसको क्वालिफाई करते हैं तो। तो यहाँ पर आगे हम यहाँ आप आगे देख सकते हैं। तो ये सारी की सारी साइट्स हैं, एग्ज़ाम है यानी कि उसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, आपके पास में क्या सिलेबस होना चाहिए, तो उसके बेस पे यानी कि वेबसाइट कौन सी है जिस पे जाकर आप यानी कि वो कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये छब्बीस आपको दी हुई हैं, तो इनको आप देख सकते हैं। और अंडर ग्रेजुएट कोर्स यानी कि अंडर ग्रेजुएट जो ग्रेजुएट के अंदर जो कोर्सेज होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, तो यहाँ पर आप देख देख सकते हैं bachelor hotel management, catering technology, bachelor of architecture, bachelor of art यानी कि बी ए को बैचलर ऑफ आर्ट कहा जाता है यानी कि शॉर्ट फॉर्म में। तो ये सब इनकी शॉर्ट फॉर्म में इनके साथ में दी हुई हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो <clears throat> तो इतनी यानी कि कोर्सेज, काफ़ी कोर्सेज होते हैं बी ए के अंदर। तो कौन सा बच्चा किस में इंटरेस्ट है, कौन सा कोर्स करना चाहता है, जैसे एल एल बी को कहा जाता है बैचलर ऑफ लॉ कहा जाता है, तो यानी कि इस तरीके के एम बी बी एस को bachelor of medicine, bachelor of surgery, तो ये एम बी बी एस की फुल फॉर्म होती है। तो इस तरीके से इनकी फुल फॉर्म यहाँ पे आपको दी हुई है, शॉर्ट फॉर्म दी हुई है, तो इनको आप याद भी रख सकते हैं, बहुत अच्छी नॉलेज आपकी इससे रहेगी और ये पूछ भी ली जाती है एग्जामों के अंदर, तो यहाँ से आप ये भी कर सकते हैं। इंटीग्रेटेड कोर्सेज कौन से होते हैं? इंटीग्रेटेड में जो अभी हमने बताया था कि ड्यूल कोर्सेज में, तो यानी कि दो कोर्स एक साथ आप कर सकते हैं, bachelor of arts, bachelor of education, जैसे बी ए बी एड लिखा हुआ है, तो यानी कि दो कोर्सेज एक साथ इंटीग्रेटेड कोर्सेज कहलाते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट या ड्यूल कोर्सेज जैसे वहाँ था, तो यहाँ पे इंटीग्रेटेड कोर्स उसका नाम दे दिया। पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट यानी पोस्ट Graduation में आप क्या कर सकते हैं, मास्टर, जिस चीज़ के मास्टर आप बनना चाहते हैं, आर्किटेक्चर में, आर्ट्स में, बिजनेस में, कॉमर्स में, कंप्यूटर एप्लियंस में, एजुकेशन में, जैसे M Ed, master of law, तो इस तरीके master of science, M S C, तो ये सारे के मास्टर कोर्स हैं। तो यानी कि वो यानी कि जो भी उस कोर्स को करता है यानी कि वो उसका मास्टर कहलाता है यानी कि। और अगर यहाँ पर मोर डॉक्टर ऑफ साइकोलॉजी यानी कि पी एच डी कोई कर लेता है तो यानी कि वो डॉक्टर ऑफ ये फिलोसफी, सॉरी ये फिलोसफी है, इंटीग्रेटेड ड्यूअल डिग्री इंटीग्रेटेड के हैं या ड्यूल डिग्री के हैं, मैंने जैसा अभी भी आपको बताया, डिप्लोमा है, पी जी डिप्लोमा है, तो यानी कि ये कोर्सेज आप यहाँ से <clears throat> यानी कि क्या कोर्स किसके बाद में कर सकते हैं, तो ये हमने आपको यहाँ पर बताया है। तो आपको अगर ये नॉलेज अच्छी लगी है तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और कमेंट में अगर आपको कोई जानकारी और पूछनी है तो आप हमसे जानकारी पूछ सकते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। और आप हमें फेसबुक पर, Instagram पर, Twitter पर फॉलो कर सकते हैं और हमारी वेबसाइट पर जाकर यानी कि इसका लिंक मैं आपको दे दूंगा वहाँ वहाँ पर, यानी कि उसको आप इस परफॉर्मे को वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक ज़रूर करें। बने रहिए हमारी नेक्स्ट वीडियो तक।